क्या आपने कभी इस तरीके से सोयाबीन का नाश्ता बनाया है? और अगर नहीं बनाया तो वीडियो को पूरी देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा यूनिक रेसिपी है और बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। कम तेल में बनाने वाली हूँ इसे तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देख लेते हैं सोयाबीन की ये बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। ये सोयाबीन चंक्स ले रखे हैं मैंने और इसे हम पहले थोड़ा सा बॉयल करेंगे तीन से चार मिनट ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर मैं इसे एक बर्तन में बॉईल कर लेती हूँ पहले, और आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस बर्तन में मैंने ले लिया है पानी और पानी को गर्म करेंगे एक साथ में इसमें थोड़ा सा हम नमक भी ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो ये सोयाबीन है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और थोड़ा सा इसे नमकीन फ्लेवर भी इसमें आ जाएगा अच्छे से। और ये देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ ये, और तीन से चार मिनट इसे हम गर्म पानी में बॉईल कर लेंगे और इसे कवर करके रख देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर ये सोयाबीन को मैंने उबाल लिया है और आप देख सकते हैं कि सोयाबीन फूल कर कितनी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसे हम निकाल देंगे छलनी में और इसको ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए, क्योंकि जब इसे हम ठंडा करने के लिए रखेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इसे छलनी में डाल के इसे नॉर्मल पानी से धो लेंगे ताकि हमारी जो सोयाबीन है ठंडी हो जाए और इसका पानी जो है अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो
Soya chunks का पानी अच्छे से निकाल लेने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर ये मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल रही हूँ। साथ में इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर, साथ में डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। तो एक चौथाई चम्मच के आसपास यहाँ पर मैं लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। साथ में यहाँ पर डाल देंगे जीरा पाउडर। तो आधा चम्मच यहाँ पर मैं जीरा पाउडर डाल रही हूँ। इसके साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब चाट मसाला। साथ में यहाँ पे डाल लेंगे नमक स्वाद के अनुसार। आधा चम्मच इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पर जो मसाले यूज़ कर रही हूँ मैं डेली वाले हैं, जो आप घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं वही मसाले हैं, कोई भी अलग मसाला यहाँ पर नहीं लिया है मैंने। और सभी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर सोयाबीन पर मसालों की अच्छी सी कोटिंग आ गई है। अब इसमें डाल देंगे दही। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप के करीब दही, और दही डाल के भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मैंने दही डाल दिया है और इसे फिर से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर दही हमें पानी वाली नहीं डालनी है, थोड़ी थिक दही डालनी है। दही डाल के भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर एक चौथाई कप के करीब इसमें मैं डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर, और साथ में एक चौथाई कप ही इसमें डालना है मैदा। अगर आपके पास मैदा नहीं है तो चावल का आटा डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चावल का आटा ही यूज़ करने वाली हूँ, जिससे कि ये जो हमारा नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें मैंने एक चौथाई कप के करीब डाल दी है, कॉर्नफ्लोर और साथ में चावल का आटा। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि सोयाबीन पे अच्छी सी कोटिंग आ जाए। पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे।
ये देखिए आराम से बिना पानी के भी ये मिक्स हो जा रहा है। और यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और सोयाबीन पे देखिए बहुत अच्छी सी कोटिंग आ गई है सभी चीज़ों की। तो आप चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इन्हें अब डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करने के लिए पैन में मैंने तेल डाल के गर्म कर लिया है और एक एक करके हम स्पून की हेल्प से सोयाबीन डाल देंगे पैन में। एक बार में पैन में अच्छे से आ जाए उतने ही सोयाबीन हम इसमें डालेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई करते हुए हम इन्हें फ्राई करेंगे। सोयाबीन को अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ गया है सोयाबीन में हमारे। तो बस इतना ही फ्राई करना है और बाकी सारे सोयाबीन बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। जब तक हमारे सोयाबीन के पकौड़े फ्राई हो रहे हैं तब तक हम बना लेंगे एक चटनी, बहुत ही आसान सी धनिया की। यहाँ पर मैंने धनिया के पत्ते ले लिए हैं, साथ में नमक है, एक टमाटर है, चार लहसुन की कलियाँ हैं और तीन हरी मिर्च ली है मैंने। तो सभी को मिला के एक पेस्ट बना लेती हूँ, हमारी चटनी तैयार हो जाएगी। सभी चीज़ें मैंने डाल दी है ग्राइंडिंग जार में और अब बना लेते हैं इसकी चटनी। लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी धनिया की चटनी भी तैयार हो गई है, तो करते हैं अब सर्व। और यहाँ पर हमारे ये सोयाबीन के पकौड़े भी तैयार हो गए हैं, बहुत ही क्रिस्पी से बन के तैयार हुए हैं। और साथ में तैयार है हमारी ये धनिया की चटनी। तो इस तरीके से आप ये नाश्ता बनाएं, शाम की चाय के साथ बनाएं, फटाफट बन जाता है। और इसे एंजॉय करें चटनी केचप किसी के साथ भी, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, तो ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से सोयाबीन का ये बहुत ही क्रिस्पी और आसान नाश्ता।
और अब देख लेते हैं सोया चंक की दूसरी मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक मिक्सिंग बोल और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप के करीब सूजी। तो यहाँ पर साथ में डाल दिया है मैंने एक चौथाई कप के करीब दही, साथ में एक चौथाई कप ही मैंने इसमें पानी डाला है और अच्छे से पूरे मिक्सचर को मिला देंगे पहले। तो सूजी फूलने में थोड़ा टाइम लेती है, इसलिए हम सूजी को पहले भिगो के रखेंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल कर सेट हो जाए। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने इसे मिला दिया है और मिलाने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई कप के करीब पानी। और तो यहाँ पर आधा कप ही सूजी थी, आधा कप पानी और एक चौथाई कप मैंने इसमें दही यूज़ किया है। अच्छे से मिला देंगे। अगर आप चाहें तो बिना दही के भी इसे बना सकते हैं। और इसके बाद हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक कप के करीब ये सोयाबीन चंक्स ले रखे हैं मैंने और इसे हम पहले थोड़ा सा बॉईल करेंगे तीन से चार मिनट ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर मैं इसे एक बर्तन में बॉईल कर लेती हूँ पहले, और आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस बर्तन में मैंने ले लिया है पानी और पानी को गर्म करेंगे एक साथ में इसमें थोड़ा सा हम नमक भी ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो ये सोयाबीन है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और थोड़ा सा ये नमकीन फ्लेवर भी इसमें आ जाएगा अच्छे से। और ये देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ ये, और तीन से चार मिनट इसे हम गर्म पानी में बॉईल कर लेंगे और इसे कवर करके रख देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
तो यहाँ पर ये सोयाबीन को मैंने उबाल लिया है और आप देख सकते हैं कि सोयाबीन फूल कर कितनी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसे हम निकाल देंगे छलनी में और इसको ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए, क्योंकि जब इसे हम ठंडा करने के लिए रखेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इसे छलनी में डाल के इसे नॉर्मल पानी से धो लेंगे ताकि हमारी जो सोयाबीन है ठंडी हो जाए और इसका पानी जो है अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसका पानी भी अच्छे से निचोड़ लेती हूँ और पानी निचोड़ने के बाद इस तरीके से हमारा सोयाबीन बनके तैयार हो जाएगा। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार, तो सारी सोयाबीन मैं इसमें डाल दे, देती हूँ। सोयाबीन ग्राइंडिंग जार में डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा दरदरा सा पीस के तैयार करेंगे। इस तरीके का आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस है और इसे हम रखेंगे साइड में। और जो हमने पहले सूजी रखी थी वो भी फूल कर सेट हो गई, आप देख सकते हैं पहले से ये थिक हो गई है। और इसके बाद ये सोयाबीन हमने ग्राइंड करके रखे हुए हैं, ये पूरी सोयाबीन हम डाल देंगे इस सूजी वाले बोल में। तो ये सारा मैं इसमें डाल देती हूँ। पहले सोयाबीन की क्वांटिटी मैंने सूजी से ज़्यादा रखी है, आप इसकी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा अपने अनुसार कर सकते हैं। सूजी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर इसे मैं Protein wala nashta बना रही हूँ तो सूजी मैंने थोड़ा ही रखा है, केवल बाइंडिंग के लिए थोड़ी बहुत मैंने इसमें सूजी का यूज़ किया है। सोयाबीन ज़्यादा रखा है ताकि नाश्ता हमारा Protein वाला हेल्दी नाश्ता बने। तो इस तरीके से मिला लेना है, अलग से कोई पानी यूज़ नहीं करना है। थोड़ा सा थिक सा हमें इसका मिक्सचर चाहिए, बैटर नहीं बनाना है बिल्कुल गीला वाला। तो इस तरीके से मैंने इसे मिला लिया है और मिलाने के बाद इसमें हम कुछ फ्लेवरफुल चीज़ें मिलाएंगे जिससे कि हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर ये प्याज मिला दिया मैंने, हरी मिर्च डाल दी है, साथ में यहाँ पर ये हरा धनिया डाल दिया। आप चाहें तो यहाँ पर बारीक कट करके हरी सब्जियाँ भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सब्जियों का यूज़ नहीं कर रही हूँ। नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार, साथ में यहाँ पर थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब। अच्छा सा कलर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर और साथ में इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो ये आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच चाट मसाला, जिससे कि हमारा नाश्ता चटपटा सा बनेगा। और इसे अब अच्छे से मिला लेना है। तो इसे मैं हाथों से अच्छे से मिला लेती हूँ क्योंकि मिक्सचर गीला नहीं है, काफ़ी थिक है, तो इसे हाथों से अच्छे से मिलाएंगे ताकि प्रॉपर मिक्स हो जाए। तो मिक्सचर हमारा तैयार है और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक अप्पम पैन और इस तरीके से सभी कैविटी में हम थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल देंगे इस तरीके से और अच्छे से ब्रश की हेल्प से इसे हम चारों तरफ लगा देंगे ताकि जो अप्पम पैन में हमारे ये सोयाबीन के अप्पम बनने वाले हैं बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो इस तरीके से मैंने लगा दिया है और ये पैन भी गर्म हो गया है। तो इसमें हम छोटे-छोटे से बॉल बना के डालेंगे इस तरीके से जैसे मैं बना रही हूँ, और बहुत आराम से ये बाइंड हो जाएंगे क्योंकि इसमें हमने सूजी का यूज़ किया है। तो इस तरीके से बाइंड हो जाएंगे और एक एक करके हम बनाकर इस तरीके से डालते जाएंगे। तो यहाँ पर एक मैंने बना लिया है, दूसरा भी, तो सभी बना लेंगे। और मैं दूसरा तरीका भी बताऊंगी कि अगर आपके पास अप्पम पैन नहीं है तो आप इसे कैसे बना सकते हैं।
और इसके बाद मैंने एक पैन ले लिया है और पैन में डाल दिया है थोड़ा सा तेल। तो इस तरीके से बॉल बना लेना है। बॉल बनाने के बाद इसे हल्का सा प्रेस करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि ये जो मिक्सचर है बहुत जल्दी खुल जाता है, बाइंडिंग के फॉर्म में प्रॉपर नहीं रहता है। तो मोटा मोटा ही हम इसका बनाएंगे। देखिए मैंने काफ़ी थिक बनाया है इसकी टिक्कियाँ। तो इस तरीके का बना के तैयार करना है। तो आप दोनों में से किसी भी तरीके से ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसे फ्राई कर लेना है इस तरीके से। आप चाहें तो ऑयल कम डालें, ज़्यादा डालें, आपकी मर्जी के ऊपर है, कैसा भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर ये अप्पम पैन वाले भी अच्छे से ये अप्पे हमारे तैयार हो गए हैं सोयाबीन के, और पैन वाले जो टिक्कियाँ थी वो भी फ्राई हो गई हैं। तो शैलो फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है। और इस तरीके से मैंने इसे बना लिया है। और इसके साथ खाने वाली हम बनाएंगे मिर्ची फ्राई, जो कि बहुत ही ज़्यादा मसालेदार होगी, टेस्टी होगी। तो वो भी देख लेते हैं। साथ में मैं इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ किस तरीके का टेक्सचर है ये अंदर से। और इसे आप चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, केचप के साथ, शाम की चाय के साथ बना सकते हैं। कभी कोई गेस्ट आ जाए तब भी आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल ही अलग टेस्ट है, साथ में काफ़ी हेल्दी भी है। और देख सकते हैं कि ये अंदर से भी इसका टेक्सचर कितना प्यारा सा आया है। तो इस तरीके से आप ये नाश्ता बनाइए। और।